कुछ टाइम पहले, कुछ घंटे पहले एक्चुअली GitHub ने एक मेजर चेंज किया है। GitHub ने अपनी rsa key, अपने github.com की rsa key चेंज कर दी है। इसलिए अगर आप SSH के थ्रू GitHub से कनेक्ट होते थे, चाहे पुल करने के लिए या अपना रिपोजिटरी को पुश करने के लिए, तो आप एक मेजर ट्रबल में आ सकते हैं। मैं आपको जस्ट एग्जांपल दिखाता हूँ। आप, मैं इस रिपोजिटरी पे पुल कमांड चलाता हूँ तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि आपको ये एरर आ सकती है, स्पेशली अगर आपने आइडेंटिफिकेशन, जो रिमोट होस्ट आइडेंटिफिकेशन चेंज है उसको स्ट्रिक्ट किया हुआ है। तो ये हमें बता रहा है कि rsa key बदली हुई है, इसका मतलब कि शायद कोई अटैक करने की कोशिश कर रहा हो सकता है या कुछ फिशिंग टाइप का कोई चीज़ हो सकती है। तो सबसे पहले तो ये है कि ये जो वार्निंग आती है ये यूजुअली बहुत सीरियस होती है। आपको अगर इसका रीज़न नहीं पता कि ये क्यों आ रही है तो वो आपको जानना बहुत ज़रूरी है। आपको पता होना चाहिए कि अचानक ये एरर क्यों आई है। इस एरर के आने का सबसे बड़ा रीज़न है कि जब पहली बार हम किसी सर्वर से SSH के थ्रू कनेक्ट करते हैं तो उसकी जो rsa key होती है वो हमारी एक नॉन होस्ट फाइल में स्टोर की जाती है। इस फाइल में वो rsa key स्टोर होती है और अगली बार जब भी हम इस उस सर्वर से वापस कनेक्ट करने की कोशिश करते हैं तो हमारा सिस्टम वेरीफाई करता है कि जो rsa key उस सर्वर से रिटर्न हो रही है वो मेरी पुरानी rsa key से मैच खाती है या नहीं। अगर नहीं तो ये वार्निंग मिलेगी। इसका मतलब होता है कि कुछ बदल गया है, या तो उस सर्वर पर कुछ बदल गया है या आपके यहाँ पर मशीन पर कुछ गड़बड़ हो गई है। मोस्टली ये सर्वर जब अगर रीसेट होता है, दोबारा बिल्ड होता है या किसी दूसरे मशीन पर जाने की बात होती है तो ये चीज़ें आती हैं। तो हुआ क्या है, मैं आपको थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड देता हूँ। तो हुआ ये है कि GitHub ने कुछ आ, ये पूरा उन्होंने ब्लॉग लिखा है कि आखिर updated R S A S S H host की क्यों अपडेट की गई है। तो ये बैकग्राउंड है कि शायद अनइंटेंशनली ये की कुछ देर के लिए पब्लिक हो गई थी, तो इसीलिए उन्होंने ये की चेंज की है। और इस ब्लॉग में इन्होंने मेंशन भी किया है कि आप इसको कैसे फिक्स कर सकते हैं। तो एक इजी रास्ता तो है कि आप SSH key को regenerate कर दें। मैं अपने कमांड प्रॉम्प्ट पर पहुंचता हूं। अगर मैं इस की को वापस जनरेट कर दूंगा और अब मैं अपनी पुल कमांड वापस चलाऊंगा। अभी तो ये बिल्कुल ऐसे बिहेव कर रहा है जैसे हम फर्स्ट टाइम इस पर यस करते हैं। गुड। नाउ अब आगे की मेरी जितनी भी रिक्वेस्ट होंगी वो आराम से चलेंगी। इसका मेजर इम्पैक्ट आने वाला है आपकी कीज़ के, आपकी स्क्रिप्ट, जो ऑटोमेटेड स्क्रिप्ट कई बार आप लिखते हैं, कुछ क्रॉन जॉब आपने लिखी गई हो, होती हैं जो रेगुलर अपडेट कर रही होती हैं आपकी गिट रिपोजिटरी को, या आपके किसी सर्वर से ऑटोमेटिकली पुश कर रही होती हैं गिट रिपोजिटरी पर, और उन स्क्रिप्ट्स में आप ये सारा काम एसएसएच के थ्रू करते हैं तो आपकी वो सारी स्क्रिप्ट बंद हो जाने वाली हैं, स्पेशली S H, S S H के प्रॉब्लम की वजह से। तो आपको बस यही करना है कि या तो आप इस कमांड को यूज़ कर लें या आप अपनी नॉन होस्ट फाइल में जाएं और जो ऑफेंडिंग एंट्री है, ये मुझे यहाँ पर लाइन वन पर है मेरी इस फाइल में, हो सकता है आपकी फाइल में किसी दूसरे जगह पर इसकी एंट्री हो, आपको बस उसको डिलीट करना है, नई वापस ले लेनी है। एंड पर ध्यान रखिएगा कि ये आपको हमेशा नहीं करना है। जब भी आपको पहली बार ये एरर आती है तो आप एक बार ज़रूर सोच लें कि ये एरर क्यों आई होगी। जैसे मुझे ये एरर आज जब सुबह आई तो सबसे पहले मैंने जानने की कोशिश करी कि आखिर बदला क्या है, कहीं कोई मेरे सिस्टम को अटैक तो नहीं कर रहा है। मैंने सबसे पहले अपनी डीएनएस एंट्रीज़ वगैरह चेंज चेक की, वे ठीक थी। Then I went to Google कि ऐसा क्यों हो रहा है, and then I found this blog कि आज U T C five A M पर ये चेंज GitHub की तरफ से किया गया है। तो इस तरीके से I was sure कि ये एक लेजिटमेट रीज़न है और I need to deal with this. पर काम तो बढ़ गया, बहुत सारे सर्वर्स पर जाकर ये करना पड़ेगा। ओके, मैं अपने उस काम में लगता हूँ, आप भी लगिए। Thank you.